ये इसाखान का मकबर्या है इसाखान ये एक ईसेर्सा सूरी का मतलब आफगान नवाब था अन draw jury के साथ मुगलों पे आक्रमौट पर लाला था वह कबजा कर लिए थी दिली पे शेर्साफेरी का जब रास्ता तब उस는데 मतलब जीते जीचिएघी बनवा यह बताते है कि हुमायु का मक्वर्अ बनने से 20 साल पहले πहले बना है यह जब जीन्दा था तभी बनवा दिया था भी है बन वाय दिया है इस अपने जीवitah मरने के बाद उसके और उसके परिवार वालों के काम आया ही उसने यह बनवाया है और मजजिद इस्या खान-इजमी यह उसके और उसके परिवार वालों की कबर है यह इसाखान की कब्र है सायद और यह उसके बीवी की बच्चों की माँ भाफ जो भी हो खुश लिखा ही नहीं है यह सब दफन होने के लिए जिन्दा रहते हैं तभी अपने बनवा लेते थे मरने की बाद मुझे हैं दफन करना यह अफगान सासक था एक सासक नहीं सेरसासूरी के साथ युद्ध करने में एक नवाब था वो युद्ध किया था मुगलों के खिलाफ बाबर को यही लोग भगाये थे चलो यहां सक्रे लगे अब यहां यह इसा नियाजी की जो है खुद अपने लिए बनवाया था वो मास्जीद यह इसम क्या है यह कुणा है यह कुणा है यह कुणा बनाया है ताकि यहां पर जो है वो वजो वजो करने के लिए सज बताओं तो अकेले बहुत डर लग रहा है अभी मेरे पास कोई है नहीं कि यह मर्जिद है और इदर एक दर्वाजा है तो शिड़ी है उपर जाने के लिए देखते हैं कितनी उपर तक जा सकते हैं वाय आपने बसकी बात नहीं है कितना खतर नहीं है कि कि अधिक नहीं दिख रहा बाए बाग चलो अंदर से कुछ आवाजें हा रही है चुब चुब करने की अधि मैं डरता विवावदोना इसलिए भाग जाऊंगा अकेले अधि अधि और एक साइद इधर भी शीड़ी बनी हुई है देखते हैं कि अधिक यहां पर कभूतर गुटूर्गों कर रहा है ना उसकी आवाज यह है बहुत ही खतरनाग आ रही है बहुत ही खतरनाग दम गूंज रहा है मैं बोल रहा हूं फिर भी लगूंज रहा है अधिक यहां पूटर लगेगा तो हो गया फाइनली सब कुछ यह इसा का मगबरा हो गया इसा की मज़िद भी हो गई और यहां से यह सीड़ी बनी हुई है उपर चड़ने के लिए लेकिन इसको पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है ताकि कोई उपर न जा पाए यह गेट बना हुआ है क्या चीज़ है इसमें बोताहा सा लग रहा है देखते हैं एक बार झाल